प्रश्न एक, निम्नलिखित में कौन राशि एक दूसरे के अनुक्रम या व्युत्क्रम विचरण करते हैं? पहला, वस्तु की संख्या x और उनकी कीमत y। तो प्रश्न पहला का पहला है, वस्तु की संख्या x और उनकी कीमत y। अब देखिए, वस्तु बढ़ेगा तो उसका कीमत भी बढ़ेगा, यानी वस्तु की संख्या बढ़ेगा तो उसका कीमत भी बढ़ेगा, और वस्तु की संख्या घटने पे उसका कीमत भी घट जाएगा, यानी ये है अनुक्रम विचरण में। तो हम लिखेंगे x और y, x और y अनुक्रम विचरण करेंगे, अनुक्रम विचरण, अनुक्रम विचरण में है। इस तरह लिख लेंगे। X और y क्या है? अनुक्रम विचरण में है। क्यों अनुक्रम विचरण में है? क्योंकि x बढ़ने पे y भी बढ़ रहा है, यानी वस्तु की संख्या बढ़ेगा तो उसका कीमत भी बढ़ेगा y। तो वस्तु की संख्या को x से लिखा गया है और उसका कीमत को y से। तो अगर वस्तु की संख्या बढ़ेगा तो उसका कीमत भी बढ़ेगा। मान लीजिए दो वस्तु हो गया तो दो गुना y कर देंगे, उसका कीमत में भी दो गुना हो जाएगा। चार वस्तु हो गया तो उसका कीमत में भी चार गुना हो जाएगा। ठीक है, तो एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, इसका मतलब है अनुक्रम विचरण में है। तो इसका उत्तर होगा अनुक्रम विचरण। दूसरा, दूसरा है दूरी x और समय y जबकि चाल एक समान है। दूरी x और समय y जबकि चाल एक समान है। तो देखिए चाल जो है बराबर है, चाल क्या है? एक समान है, यानी एक ही चाल से चल रहा है। तो दूरी, तो दूरी को बढ़ा देंगे तो समय भी बढ़ेगा, क्योंकि चाल तो वही है, चाल एक ही है, चाल ना घट रहा है ना बढ़ रहा है। और, और दूरी कम करेंगे तो समय भी कम लगेगा वहाँ जाने में। तो यहाँ पे लिखेंगे हम x और y अनुक्रम विचरण में है। तो x और y अनुक्रम विचरण में है, यानी x बढ़ने पे y भी बढ़ रहा है और x घटने पे y भी घट रहा है, तो एक को बढ़ने पे दूसरा भी बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है? अनुक्रम विचरण में है।
तो दूसरा में भी हम लिखेंगे अनुक्रम विचरण, क्योंकि दूरी बढ़ेगा तो समय भी बढ़ेगा, क्योंकि चाल जो है बराबर है। तो दूरी जितना दूरी हम जाएंगे उतना ही समय लगेगा, क्योंकि चाल हम बढ़ा नहीं रहे हैं, चाल बराबर है। तो इस तरह लिखेंगे। तीसरा, चाल x और समय y जबकि तय की गई दूरी समान है। तो यहाँ पे चाल x और समय y जबकि तय की गई दूरी समान है, यानी दूरी जो है बराबर है, तय की गई दूरी क्या है, बराबर है, यानी दूरी यहाँ पे बदल नहीं रहा है, बस चाल और समय यहाँ पे बदल रहा है। तो देखिए चाल x और समय y, तो यहाँ पे लिखेंगे x और y व्युत्क्रम विचरण में है, व्युत्क्रम विचरण में है। X और y व्युत्क्रम विचरण में है, इसका मतलब हुआ कि x बढ़ने पे y घटेगा और x घटने पे y बढ़ेगा। कैसे? तो देखिए अगर चाल बढ़ाएंगे तो समय घट जाएगा, क्योंकि दूरी बराबर है, ठीक है। चाल बढ़ने पे समय घटेगा, यानी चाल जितना हम बढ़ाएंगे उतना ही समय कम लगेगा कहीं भी जाने में। एक जैसे मान लीजिए घर से स्कूल जाना है, तो अगर चाल हम बढ़ा देंगे तो समय कम लगेगा और चाल घटा देंगे तो समय ज़्यादा लगेगा स्कूल जाने में, ठीक है। तो x और y क्या है, व्युत्क्रम विचरण में है, क्योंकि एक बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है, x बढ़ रहा है तो y घट रहा है और x घट रहा है तो y बढ़ रहा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, व्युत्क्रम विचरण। और अनुक्रम विचरण मतलब हुआ एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है और एक घट रहा है तो दूसरा भी घट रहा है, यानी इसमें दोनों घट रहा है, एक घटने पे दूसरा भी घट रहा है और एक बढ़ने पे दूसरा भी बढ़ रहा है। और इसमें उल्टा हो रहा है, एक बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है और एक घट रहा है तो दूसरा बढ़ रहा है, यानी उल्टा हो रहा है इसमें। तो ये हो गया व्युत्क्रम विचरण। प्रश्न चार, एक पेंसिल की कीमत यदि बीस रुपया हो और प्रति पेंसिल की कीमत बाई है, बाई पच्चीस पैसे का अपवर्त है। तो यहाँ हम लिख लेंगे एक्स और वाई, एक्स और वाई व्युत्क्रम, एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है। कैसे? तो देखिए कह रहा है एक्स पेंसिल की कीमत बीस रुपया है, यानी मान लीजिए दस पेंसिल का कीमत बीस रुपया है, ठीक है। एक्स मतलब मान लेते हैं दस, या सौ, कुछ भी मान सकते हैं इसके बदल। तो मान लेते हैं कि दस पेंसिल का कीमत बीस रुपया है, ठीक है, एक पेंसिल की कीमत बीस रुपया कह रहा है, तो हम मान लेते हैं कि दस पेंसिल की कीमत बीस रुपया है और प्रति पेंसिल की कीमत बाई है, यानी एक पेंसिल का कीमत बाई कह रहा है, और बाई जो है पच्चीस पैसे का अपवर्त है, अपवर्त मतलब गुणज, यानी बाई जो है पच्चीस पैसे का गुणज है, तो गुणज है यानी पचास पैसा भी हो सकता है बाई, पचहत्तर पैसा भी हो सकता है और सौ पैसा भी हो सकता है, एक सौ पच्चीस पैसा भी हो सकता है, क्योंकि पच्चीस पैसे का गुणज है तो पच्चीस का पहाड़ा पढ़ते जाएंगे, कुछ भी हो सकता है बाई, ठीक है। पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस छः एक सौ पचास, कुछ भी हो सकता है। तो देखिए अगर कीमत बढ़ेगा, प्रति पेंसिल कीमत बढ़ेगा तो पेंसिल घट जाएगा, क्योंकि बीस रुपया में ही हमें खरीदना है पेंसिल। एक पेंसिल की कीमत बीस रुपया है तो मान लेते हैं दस पेंसिल की कीमत बीस रुपया है, ठीक है। तो अगर हम पेंसिल की कीमत को बढ़ा देंगे और बीस रुपया है ही मेरे पास, ठीक है, तो पेंसिल घट जाएगा। जैसे पच्चीस पैसा अगर प्रति पेंसिल है तो बीस रुपया में बहुत सारा पेंसिल हो जाएगा। उस अगर उसी तरह अगर पचास पैसा प्रति पेंसिल का दाम है तो बीस रुपया में थोड़ा कम पेंसिल होगा, ठीक है। तो इसीलिए एक्स और वाई क्या है, व्युत्क्रम विचरण में है, क्योंकि एक्स बढ़ रहा है तो वाई कम रहा है और एक्स घट रहा है तो वाई बढ़ रहा है, ठीक है। यानी पेंसिल की कीमत अगर बढ़ेगा तो पेंसिल कम जाएगा, क्योंकि रकम तो मेरे पास बीस रुपया ही है, बीस रुपया में ही खरीदना है। अगर हम महंगा पेंसिल लेंगे तो बीस रुपया में कम पेंसिल आएगा, अगर सस्ता पेंसिल लेंगे तो बीस रुपया में ज़्यादा पेंसिल आएगा। तो इसीलिए एक्स और वाई क्या है, व्युत्क्रम विचरण में है, क्योंकि एक बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है। प्रश्न पाँच, गोली की संख्या एक्स, गोली की वजन वाई, गोली की संख्या एक्स और गोली की संख्या वाई, तो हम लिख लेते हैं पहले यहाँ पे एक्स और वाई क्या है, अनुक्रम विचरण में है। ये कैसे हो गया, तो देखिए गोली की संख्या एक्स और गोली की वजन वाई, यानी गोली बढ़ेगा तो उसका वजन भी बढ़ेगा, यानी जितना गोली रहेगा उतना ही उसका वजन होगा, ठीक है। और गोली कम रहेगा तो उसका वजन भी कम होगा, यानी एक्स बढ़ रहा है तो वाई कम, वाई भी बढ़ रहा है, ठीक है, एक बढ़ने पे दूसरा भी बढ़ रहा है, और एक्स कमेगा तो वाई भी कमेगा, यानी ये सीधा है। तो ये क्या हो गया, अनुक्रम विचरण, क्योंकि एक बढ़ने पे दूसरा भी बढ़ रहा है, इसका मतलब हुआ और कि ये अनुक्रम विचरण में है, ठीक है। प्रश्न छः, किसी काम को पूरा करने के लिए मजदूरों की संख्या एक्स तथा दिनों की संख्या वाई। किसी काम को पूरा करने के लिए मजदूरों की संख्या एक्स तथा दिनों की संख्या वाई। तो देखिए यहाँ पे हम लिख देंगे सबसे पहले एक्स और वाई व्युत्क्रम व्युत्क्रम विचरण में है। व्युत्क्रम विचरण में है कैसे? तो अगर हम मजदूर बढ़ा देंगे तो कम दिन में ख़त्म हो जाएगा कोई भी काम। अगर एक काम को करना है, किसी भी काम को करना है, तो अगर मजदूरों की संख्या बढ़ा देंगे तो समय कम लगेगा, यानी दिन कम लगेगा। उसी तरह मजदूरों की संख्या को घटा देंगे तो दिन ज़्यादा लगेगा उस काम को ख़त्म करने में। तो यहाँ पे व्युत्क्रम विचरण हुआ, क्योंकि एक्स बढ़ रहा है तो वाई कम रहा है और एक्स घट रहा है तो वाई बढ़ रहा है, यानी एक बढ़ रहा है तो दूसरा कम रहा है, एक कम रहा है तो दूसरा बढ़ रहा है, यानी उल्टा हो रहा है। तो ये हो गया व्युत्क्रम विचरण। ये क्या हो गया? व्युत्क्रम विचरण, क्योंकि एक बढ़ने से दूसरा घट रहा है और एक घटने से दूसरा बढ़ रहा है। तो इस तरह लिख लेंगे। सातवां, ईंटों की संख्या एक्स तथा उसका वजन वाई, सभी ईंट एक समान है। तो प्रश्न सातवां, तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिख लेंगे एक्स और वाई, एक्स और वाई अनुक्रम, अनुक्रम विचरण में है। यहाँ पे अनुक्रम विचरण में है, कैसे? तो देखिए ईंटों की संख्या अगर बढ़ेगा तो उसका वजन भी बढ़ेगा। मान लीजिए एक ईंटा है तो उसका वजन कम होगा, दस ईंटा है तो उसका वजन दस गुना हो जाएगा, बीस ईंटा है तो बीस गुना हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स बढ़ने पे वाई भी बढ़ रहा है, क्योंकि ईंट एक समान है, ईंट में कोई छोटा बड़ा नहीं है, सब एक समान है। तो अगर ईंटों की संख्या बढ़ेगा तो उसका वजन भी उसी अनुसार बढ़ेगा। अगर दस ईंटा है तो दस गुना वजन बढ़ेगा, बीस ईंटा है तो बीस गुना वजन बढ़ेगा। मान लीजिए एक ईंटा का वजन है एक किलो, तो दस ईंटा का दस किलो, बीस ईंटा का बीस किलो, यानी एक्स बढ़ रहा है तो वाई भी बढ़ रहा है, एक्स घटा देंगे तो वाई भी घट जाएगा। तो एक को बढ़ने पे दूसरा बढ़ रहा है और एक को घटने पे दूसरा भी घट रहा है, तो ये अनुक्रम विचरण हुआ, यानी सीधा एक बढ़ने से दूसरा भी बढ़ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ? अनुक्रम विचरण। तो एक्स और वाई क्या है? अनुक्रम विचरण में है। प्रश्न आठ, अमरूद का वजन एक्स तथा कीमत सौ रुपया हो और प्रति किलोग्राम अमरूद का दाम बाई बाई चार रुपया का अपवर्त्य है। तो लिखेंगे एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है। एक्स और वाई व्युत्क्रम विचरण में है, कैसे? तो देखिए कह रहा है कि अमरूद का वजन एक्स तथा कीमत सौ रुपया हो और प्रति किलोग्राम अमरूद का दाम बाई और बाई चार रुपया का अपवर्त है। तो यहाँ पे कह रहा है कि एक्स वजन का अमरूद का कीमत सौ रुपया है। मान लीजिए एक एक्स वजन मतलब एक किलो, मान लेते हैं एक किलो अमरूद का कीमत सौ रुपया है, ठीक है। मान के चलते हैं कि एक किलो अमरूद का वजन सौ रुपया है, ठीक है। तो प्रति किलोग्राम अमरूद का दाम बाई और बाई चार रुपया का अपवर्त है। तो देखिए चार रुपया का अपवर्त मतलब गुणज, तो चार का गुणज कौन कौन होता है? सोलह, चार का पहाड़ा पढ़ते जाएंगे सब गुणज है चार का, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पचे बीस, चार छक चौबीस, ऐसे करते करते। तो देखिए मान लेते हैं तो जितना महंगा हम अमरूद खरीदेंगे उतना ही कम होगा। मान लीजिए दो सौ रुपया वाला अमरूद खरीदते हैं, ठीक है, तो दो सौ भी चार का गुणज है, तो दो सौ रुपया किलो वाला अमरूद खरीदेंगे तो कम अमरूद होगा, क्योंकि मेरे पास रुपया है सौ रुपया, सौ रुपया में ही हमें अमरूद खरीदना है, ठीक है। तो अगर महंगा अमरूद खरीदेंगे, अच्छा अमरूद खरीदेंगे तो कम होगा, अगर कम दाम वाला और ख़राब अमरूद खरीदेंगे तो ज़्यादा अमरूद हो जाएगा। इसीलिए एक्स और वाई क्या है, व्युत्क्रम विचरण में है, क्योंकि एक्स बढ़ रहा है तो वाई कम रहा है, एक्स घट रहा है तो वाई बढ़ रहा है। तो ये हो गया व्युत्क्रम विचरण यानी उल्टा। तो इस तरह हम प्रश्न आठ तक हल करेंगे।